हे गाइस, देखो जान लेते हैं कि कल के डेट से मतलब अगले हफ्ते में जो बाज़ार में फ्लक्चुएशन देखने वाला देखने को मिलेगा तो वो किस बेसिस पे देखने को मिलेगा। अगर आप पहले जान जाओगे ना तो मैं आपको बोलूँगा कि ऐसा नहीं है कि लगभग आपने भविष्य देख लिया, हाँ आप खतरे को कम कर सकते हो। और देखो किसी चीज़ को पहले जान लेना या पहले भांप लेना ये हमारे लिए बहुत अच्छी चीज़ होती है। अगर आपको पता है कि ये स्टॉक्स पहले से मुझे पता था कि पचास परसेंट गिरने वाला था तो वो लोग होल्ड करेंगे, लेकिन जिनको नहीं पता था कि कोई स्टॉक फिफ्टी परसेंट तक गिर जाएगा तो वो क्या करेंगे कि पहले बेच के निकल जाएंगे और जैसे बेच के निकलेंगे ये स्टॉक धड़ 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 भागना शुरू हो जाएगा। तो कभी-कभी अवेयरनेस होना ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि Market की इस फ्लक्चुएशन के बीच में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको काफ़ी बड़ा नुकसान होता है। होता क्या है कि सपोज़ मान लेते हैं ये Market दिख रहा है, यहाँ से धड़ाक से बाजार गिर गया, यहाँ अब लोगों ने सब कुछ बेच दिया, डर गए कि भाई बाजार तो गिर गया, ये हो गया वो हो गया। लेकिन फिर देखोगे कुछ दिन के बाद ही बाजार उतनी ही तेज़ी से बाउंस बैक भी मारता और वापस चला जाता। तो ये fluctuation up and down up and down होता रहता है। तो हमें अपने आप को संभालना पड़ेगा और चीज़ों को समझना पड़ेगा कि रीज़न क्या है। तो एक एक करके मैं आपको रीज़न बताने की कोशिश करूँगा यहाँ पर। ये जानने से आपकी निजी ज़िंदगी में भी काफ़ी ज़्यादा फर्क पड़ेगा, थोड़ी बहुत नॉलेज मिलेगी और आपको पहले ही सोचने समझने की जो ताकत है स्टॉक Market में बढ़ेगी धीरे धीरे। जैसे कि आप लोग जानते हैं यूक्रेन और रशिया का जो वार है अभी भी चल रहा है। अब ये वार की वजह से Market में क्या, आ, क्या प्रॉब्लम देखने को मिलेगा, क्योंकि देखो दो दिन से Market बंद था। अब ये दो दिन के अंदर जितना भी धमाका हुआ है ना उसका धुआं आते हुए नज़र आएगा, समझ रहे हो। अब इससे पता चलेगा कि लगभग कि कल के डेट में बाज़ार में कितना ज़्यादा उठक बैठक आपको देखने को मिल सकता है, फ्लक्चुएशन हो सकता है, बाज़ार काफ़ी ऊपर भी खुल सकता है, बाज़ार काफ़ी ज़्यादा कंसोलिडेट भी कर सकता है या फिर गैप डाउन ओपनिंग भी खुल सकता है, क्योंकि हमें नहीं पता कि रशिया का क्या प्लान है। कभी-कभी तो न्यूक्लियर पावर प्लांट पे भी वो हमला कर देता है, तो इससे होगा क्या, बहुत बड़ी तबाही देखने को मिलेगी और यूक्रेन को काफ़ी ज़्यादा नुकसान देखने को मिलेगा। तो ये प्रॉब्लम देखने को मिल सकता है। और यहाँ पर भी लगभग ये अपने जो हैं, रशिया जो है अपने फोर्सेस को भी बढ़ा रहा है और लगभग बहुत तगड़ा कंपटीशन देखने को मिल रहा है इनको यूक्रेन से। ये खबर तो आपको पता होना ही चाहिए क्योंकि आप भारत में रहते हो। अगर आप भारत के नागरिक हो तो आपको ये खबर पता होना कंपलसरी है, नहीं तो झटका लग जाएगा। कल के डेट में ही झटका लग जाएगा, आप कहीं पर भी जाओ आपको झटका लग ही जाएगा। आप क्या था कुछ बताने से पहले मैं डेट दिखा दूंगा ताकि आपको तसल्ली मिल जाएगी कि पूरी तरीके से अपडेट खबर आपको बताया जा रहा। आज के डेट में ये खबर आया है और आज मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ। तो खबर क्या है आम नागरिक के लिए, सभी लोगों के लिए। तो यहाँ पर जो लगभग पेट्रोल और डीजल हैं उनके प्राइस कम से कम तो लगभग पंद्रह से बाईस रुपये पर लीटर जो है बढ़ने वाला है नेक्स्ट वीक मंडे से आपको देखने को मिल जाएगा। अगर आप पेट्रोल खरीदने जा रहे हो तो इतना बड़ा आपको लगभग झटका लगने वाला है पेट्रोल और डीजल। और पूछो क्यों, क्योंकि मैंने देखा है जब मैंने पे-, जब पेट्रोल पंप पे जाओगे ना तो आपको भी पता होगा कि लगभग सरकार मतलब दो रुपये तीन रुपये अगर सरकार तेल का प्राइस बढ़ाती है, कितना दो रुपये तीन रुपये, तो लगभग कितना प्रॉब्लम होता है लोगों को, बहुत ज़्यादा महंगाई का सामना करना पड़ता है। लेकिन यहाँ पर तो भाई कुछ अलग ही, शायद पहली बार, मतलब मेरे जीवन में तो मुझे लग रहा है जब से मैं देख रहा हूँ पहली बार लगभग पंद्रह से बीस रुपये पेट्रोल का प्राइस बढ़ने वाला है, वो भी एक झटके में।
मैं ये नहीं बोल रहा हूँ, पहले तो पेट्रोल का प्राइस साठ रुपये था, सत्तर रुपये था, अस्सी रुपये था, धीरे धीरे करते करते सौ रुपये हो गया, उससे कोई तकलीफ नहीं है। लेकिन अगर साठ रुपये से एक ही बार अगर अस्सी रुपये सौ रुपये कर दिया जाए तो बड़ा झटका देखने को मिलेगा, पंद्रह से बीस परसेंट का लगभग एक बड़ा, देख रहे हो बाईस परसेंट, मतलब आप समझ लो सौ रुपये का पेट्रोल है और ट्वेंटी टू रुपीज़ इंक्रीज कर दिया गया, मतलब काफ़ी बड़ा यहाँ पर जो है महंगाई बढ़ने वाली है। और पेट्रोल का प्राइस बढ़ा तो मैं आपको बोल सकता हूँ टूर हो गया, टूरिज्म हो गया, यहाँ तक कि जो गरीब लोग हैं वेजिटेबल से लेकर ऑयल से लेकर सभी चीज़ों तक महंगाई बढ़ते हुए नजर आ जाएगी और ये Market को डाइजेस्ट करना पड़ेगा, ये Market को डाइजेस्ट करना पड़ जाएगा। यहाँ पर एक प्रॉब्लम देखने वाली बात आ गई है। और ये क्यों हुआ है? रशिया यूक्रेन की वजह से जो वार हो रहा है, रशिया ने प्राइस कम कर दिया है, लेकिन फिर भी लोग नहीं खरीद रहे हैं वहाँ से, क्योंकि स्विफ्ट में रोक लगा दिया गया है। पेमेंट, इंटरनेशनल पेमेंट में जो प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है इस वजह से, तो हमें इसका जो है प्रॉब्लम देखना पड़ेगा। ये जो तेल का प्राइस बढ़ रहा है ना, इसका गुस्सा आप सरकार पे मत निकालिएगा, क्योंकि यहाँ पर साफ साफ बताया गया है, यहाँ देख सकते हो, the war has pushed oil price higher level. तो ये जो है वार है जिसकी वजह से प्राइस जो है बढ़ता जा रहा है ऑयल का। उसके बाद टीसीएस शेयर में बायबैक देखने को मिलने वाला है, तो ये हमारे लिए बहुत अच्छी खबर है। देखो बायबैक तभी करती है कोई कंपनी जब उनका वैल्यू लगभग काफ़ी अच्छे वैल्यूएशन पे देखने को मिल रहा है कंपनी का शेयर, तभी वो, वो खरीदती है। आप कितना भी कैलकुलेट कर लो, कितना भी कैलकुलेट कर लो, हम रियल वैल्यू को कैलकुलेट कर ही नहीं सकते, एग्जैक्ट रियल वैल्यू। लेकिन ये सारी चीज़ें कंपनी को पता होता है, एस्टिमेटेड वैल्यू हम लोगों से ज़्यादा अच्छे तरीके से उनको पता होता है, और इसी की वजह से ये लोग बाय बैक करते हैं, समझ रहे हो, इसी की वजह से। तो हमें लगता है इस अपॉर्चुनिटी को देखना चाहिए, जो कि लगभग नाइन टू ट्वेंटी थ्री के आसपास आपको देखने को मिल जाएगा। और उसके बाद मैं आपको बता दूं कि लगभग इलेक्शन, इलेक्शन यहाँ पर जो होने वाले हैं, विधानसभा का जो रिजल्ट आने वाला है ना, ये भी Market को थोड़ा हिला कर रख देगा। विधानसभा के वजह से ही बहुत सारे कंट्रोवर्सियों को दबा दिया गया था, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनको इग्नोर किया जाता है। देखो मैं आपको बता दूं, जो देश चलाने वाले लोग हैं, जो देश चलाने वाले लोग हैं वो खुद ही अगर बिजी हैं तो कैसे पब्लिक को संभाला जा सकेगा। अगर मान लेते हैं कि आप कहीं पर बस में ड्राइव, कहीं आप बस में जाते हो, अगर ड्राइवर की ही तबीयत ख़राब है तो अंदर जितने भी लोग बैठे हैं उनको तो प्रॉब्लम होगा ही होगा, है कि नहीं है। उसी तरीके से ये लोग जितने भी अभी चुनाव हो रहा है तो ये लोग सभी मामले को दबा के रखें। जिनके हाथ में सरकार आएगी तो उसके बाद वो एक्शन लेना स्टार्ट करेंगे। जैसे कि ये जो महंगाई बढ़ी है, पेट्रोल डीजल या और भी सारी चीज़ें, ये सरकार जब पलटेगी ना उसके बाद ये सारी चीज़ जो है पब्लिक के सामने डिस्क्लोज़ किया जाएगा। तो ये जो रिजल्ट आएगा इसके ऊपर भी Market अच्छा खासा रिएक्ट करते हुए नज़र आ जाएगा यहाँ पर। और हर चीज़ लग रहा है कि थोड़ी बहुत महंगाई बढ़ सकती है, इसके कारण Market को डाइजेस्ट करना पड़ेगा, नहीं तो Market में और थोड़ी बहुत गिरावट दिखा के उसको थोड़ा एडजस्ट करना पड़ेगा। ग्लोबल पॉइंट की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर अगर हम देखेंगे यूएस इन्फ्लेशन जो है काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका है।
यहाँ पर जो है लगभग आपको बताया जा रहा है फोर्टी ईयर हाई पे पहुँच चुका है सेवन पॉइंट फाइव परसेंट, मतलब ये जो है अभी और बढ़ता जा रहा, बढ़ता जा रहा इन्फ्लेशन। तो ये भी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है जो कि लगभग Market को नीचे लेकर जाने में बहुत ज़्यादा योगदान देने वाला। इनका भी काफ़ी ज़्यादा कंट्रीब्यूशन देखने को मिल जाएगा। इन्फ्लेशन जो हर जगह बढ़ते हुए नज़र आ रहा है, चाइना हो, इंडिया हो, यूएस हो या ब्रिटेन हो, हर जगह आपको देखने को मिल जाएगा। तो इसके कारण भी और थोड़ा बहुत Market में प्रेशर बना हुआ रह सकता है। आपको क्या लगता है कि Market कैसा हो सकता है आने वाले दिनों में? मैं आपको बोल रहा हूँ ये जो इन्फ्लेशन बढ़ रहा है अमेरिका की तरफ से, ये तो बहुत पहले से भी है। बैलेंस शीट को गिराया जा रहा है, इन्फ्लेशन रेट बढ़ाया जा रहा है यहाँ पर। तो ये सारी चीज़ें जब बाजार इतना ज़्यादा करेक्ट हो जाएगा ना तो हमारे पास एक बड़ा अपॉर्चुनिटी भी होगा, मतलब हम यहाँ पर अच्छे खासे बेनिफिट भी कर, कर पाएंगे कम समय में। फॉरेन वाले की सेलिंग प्रेशर काफ़ी ज़्यादा है। ये लोग अभी तक का अगर मैं आपको बताऊं तो लगभग दो लाख करोड़ तक इन्होंने जो है माल बेच दिया है। कितना? दो लाख करोड़। पहले तो लगभग एक लाख था, फिर डेढ़ लाख, डेढ़ लाख हुआ, और अभी लगभग कम से कम तो टू लाख करोड़ का इन्होंने जो है माल बेच दिया है इक्विटी से, जो कि लगभग यहाँ पर आ, आ, इंडियन Market में इन्होंने माल भेज दिया। हालांकि डोमेस्टिक वालों ने थोड़े बहुत Market को संभाला है, उन्होंने धीरे धीरे खरीदारी की है, लेकिन यहाँ पर सेलिंग प्रेशर भी काफ़ी ज़्यादा है। अगर Market से पैसा निकाला जा रहा हो तो ऑलरेडी Market में काफ़ी बड़ी गिरावट देखने को मिल जाती है। तो ये भी एक प्रॉब्लम है Market में अभी। इकोनॉमिक डेटा, टेक्निकल व्यू और ये सारी चीज़ों आपको देखना पड़ेगा। और लगभग उसके बाद एफ एन ओ में भी देखेंगे तो एफ एन ओ की वजह से भी Market काफ़ी ज़्यादा फ्लक्चुएट करेगा। और देख सकते हो बहुत सारे इंडेक्स है जो लगभग काफ़ी अच्छे अच्छे लगभग जो है गिरावट में भी आपको देखने को मिल जाते हैं। तो अगर ग्लोबल Market के इंडेक्स वगैरह गिरते हैं तो लगभग हर जगह गिरावट देखने को मिलता है। तो ये कुछ ऐसे फैक्टर थे जिनके कारण Market में थोड़ी बहुत हलचल बनी हुई रह सकती है। तो आपको ये जानना ज़रूरी था क्योंकि अगर आपने ये सारे चीज़ों से रिलेटेड अगर कोई स्टॉक खरीदे हैं तो उसमें ज़्यादा गिरावट हो सकता है। अभी देख लेते हैं तेल की वजह से गिरावट देखने को मिल जाएगा, और जिस तरीके से हर जगह इन्फ्लेशन देखने को मिल रहा है तो फिर इंडेक्स में गिरावट देखने को मिल सकती है। यूएस में अगर इन्फ्लेशन बढ़ता है तो IT sector में आपको गिरावट देखने को मिल जाएगा। और यूक्रेन की वजह से बहुत सारे ऐसे ज्वेलरी वाले स्टॉक हैं या बहुत सारे हैं स्टॉक जहां पर एक्सपोर्ट को रोक लगा दी गई है, तो उनको भी लगभग ऑटो सेक्टर में काफ़ी काफ़ी बड़ा नुकसान हो रहा है। तो ये सारी चीज़ एक दूसरे से रिलेटेड है। और अगर आप स्टॉक Market में नए हो तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहां पर आपका डीमेट अकाउंट बिल्कुल फ्री में ओपन होता है, डिलीवरी चार्जेस भी फ्री होता है, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाके अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं। और एक रॉकेट Market को गिरा भी सकता है और एक अच्छी खबर Market को खींच के ऊपर लेके जा भी सकता है, याद रखिएगा। तो यहाँ पर वॉलेटिलिटी, वॉलेटिलिटी आपको ज़्यादा देखने को मिलेगा अभी।